गुड मॉर्निंग बच्चों। आई होप आप लोग सब ठीक हैं और अपना ख्याल रख रहे हैं। सो, हमारा चैप्टर द लिटिल गर्ल ये चैप्टर की हमने रीडिंग की थी और इसके कुछ टेक्सुअल क्वेश्चंस भी किए थे। अब देखते हैं इसके बाकी के क्वेश्चंस क्या हैं। ओके सो इसके कुछ के जो टेक्सुअल क्वेश्चंस हैं ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हमारे लिए आता है language work okay so language work में आपका पहला क्वेश्चन है pairs of words pairs of words क्या होते हैं? हमारी इंग्लिश लैंग्वेज में या हमारी कोई भी लैंग्वेज जो होती है यूजुअली उसमें कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी प्रोनाउंसिएशन एक जैसी होती है, लेकिन उसका मतलब अलग अलग होता है। राइट सो उनको हम कहते हैं pairs of words these are words which seem to be identical in meaning but only one of them is correct in a given context मतलब उन दोनों की मीनिंग जो है हमें लगता है एक जैसी है, लेकिन वो एक जैसे नहीं होते हैं। जैसे कि जो बात हम कर रहे हैं, उस बात के अकॉर्डिंग उसका मतलब होता है। जैसे मैं अगर हिंदी लैंग्वेज में लूँ, हिंदी लैंग्वेज में भालू, ठीक है? भालू क्या होता है? बैर। भालू जंगली जानवर। उसके अलावा भालू जो होता है, हम रेत को भी बोलते हैं। ठीक है? सो वर्ड एक ही है, लेकिन इसके दो अलग अलग मीनिंग्स हैं। उसी तरह से अब आपके इस क्वेश्चन में आपको कुछ पेयर ऑफ़ वर्ड्स दिए गए हैं। इसमें से हमें देखना है इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग जो भी हमारा सेंटेंस दिए हुए हैं, इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग कौन सा वर्ड जो है वो उस सेंटेंस पे परफेक्टली मैच करता है। जैसे कि lawyer to mister Latif lawyer ने मिस्टर लतीफ से कहा I which I dash you to pay your taxes by March thirty first मैं आपको एडवाइस करता हूँ, आपको दिया है एडवाइस एंड एडवाइस मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि आप अपने टैक्सेस जो हैं मार्च थर्टी फ़र्स्ट से पहले पहले पे कर दें। अब हमारे पास देखेंगे A D V I C E advice A D V I S E advise लिखा है। तो इसमें कौन सा वाला आएगा? इसमें आएगा advise A D V I S E advise okay so next one is I dash dash that we should go shopping मैं क्या कर रही हूँ कि मुझे शॉपिंग जाना चाहिए। प्लान और सजेस्ट प्लान क्या होता है? जब हम किसी चीज़ का प्लान बनाते हैं। सजेस्ट क्या होता है? जब हम लोग किसी चीज़ के बारे में ऐसा सजेस्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पे आएगा I suggest that we should go shopping मैं ऐसा सजेस्ट करती हूँ कि हमें शॉपिंग के लिए जाना चाहिए।
Next, Sita is not ready. Sita अभी तैयार नहीं है। She hasn't dash her hair yet. Done और मेड, ये एक जैसे वर्ड्स हैं। अब इसकी प्रोनाउंसिएशन एक जैसी नहीं है, बट इनका मतलब एक जैसा है। She hasn't done her hair yet. जब हम बाल बनाते हैं हम उनको मेड नहीं बोलते हैं, हम उन्हें डन बोलते हैं। Okay, so next is it is bad manners to dash at a person. Stare और गेज। स्टेयर होता है घूरना, जब हम बिना आंखें झपकाए किसी की तरफ घूरते हैं उसे बोलते हैं स्टेयर। गेज होता है प्यार से देखना, जहां हम पलकें भी झपकाते हैं, आगे पीछे भी देखते हैं, लेकिन हम अपनी आंखों को आगे पीछे घुमाते हुए किसी की तरफ देखते हैं। So it's stare and gaze. It is bad manners, बुरी बात है। बुरी बात क्या है? किसी की तरफ घूरना, बिना पलके झपकाए घूरना, stare. Okay, on a cool summer evening we often dash at the stars. किसी शाम जब ठंडी हवा चल रही होती है गर्मियों के दिनों में, तो हम शाम को क्या करते हैं? हम गेज करते हैं या स्टेयर करते हैं? हम तारों की तरफ देखते हैं या उनको घूरते हैं? हम उन्हें देखते हैं। वी क्या करते हैं? We often gaze at the stars. Okay, The management have decided to dash dash all the demands of the striking workers dash of uh, dash the one for a pay revision. अब क्या है? The management have decided to accept or accept. So इन दोनों की प्रोनाउंसिएशन एक जैसी है, बट वर्ड्स की स्पेलिंग्स अगर आप देखोगे बिल्कुल अलग है। सो, क्या कहता है ये? एक्सेप्ट होता है मानना, ये एक्सेप्ट होता है मानना। So your first one is accept. The manage has decided to accept all the demands of the striking workers. जो लोग स्ट्राइक पर बैठे हैं काम करने वाले, उन सब की जितनी डिमांड्स है उनको मानने के लिए वो तैयार हैं। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट छोड़कर, किसको छोड़कर? एक्सेप्ट यानी कि दूसरा, except the one for a pay revision. Pay revision उनकी पेज जो है, जो उनकी सैलरी है, उसको वो रिवाइज नहीं करेंगे। Okay, the man who sells dash was hurt in an accident when his car hit a dash lorry. अब यहाँ देखो स्टेशनरी, स्टेशनरी, तो क्या कहता है? The man who sells stationery, spelling देखना यहाँ पे, stationery, N E R Y, stationery, जो हम कॉपी, किताब, पेंसिल, रबर, शार्पनर्स, जो सामान जहां पर हमें ये सामान मिलता है उस दुकान को स्टेशनरी शॉप बोलते हैं। ठीक है, तो जो आदमी स्टेशनरी बेचता है उसे एक्सीडेंट में लग गई थी। कैसे लग गई थी? When his car hit a stationery, सो स्टेशनरी मतलब जो सामान बेचना होता है, बेचने वाला, कौन सा? Pencil, copies, rubber, sharpeners, stationery का काम उसको बोलते हैं। तो ये है दूसरा stationary, N A R Y, ठीक है। ये कौन सा स्टेशनरी है? जो रुका हुआ होता है। The man who sells stationery was hurt in an accident when his car hit a stationary lorry. जो रुकी हुई लॉरी थी उसको जब उसकी कार ने हिट किया था, धक्का मारा था, या उसकी कार जो थी उसकी कार उसकी लॉरी से जब टकराई थी तब उसका एक्सीडेंट हुआ था। The world needs a lot of people working for dash. We want the country to be in one dash always. अब देखो पीस एंड पीस तो अलग अलग वर्ड्स हैं, इनकी स्पेलिंग्स अलग हैं, बट इनका प्रोनाउंसिएशन एक जैसा है, हम इसको आवाज इनकी एक जैसी निकलती है। The world needs a lot more people working for peace. Peace क्या होता है? शांति। शांति मतलब जहां पे सुख शांति हो। Okay, that peace. Okay, P E A C E, peace. We want our country to be in one piece, हिस्सा। ओके, सो हम अपनी कंट्री को एक ही हिस्से में चाहते हैं, उसका बंटवारा नहीं चाहते हैं। Okay, the dash of this institution is a man of dash. अब देखो प्रिंसिपल, प्रिंसिपल, ओके, थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है बोलने में, because हम प्रिंसिपल एंड प्रिंसिपल बोलते हैं, प्रिंसिपल। ओके, the principal, अब ये जो है ये वाला प्रिंसिपल, ये वाला प्रिंसिपल आपका फर्स्ट प्रिंसिपल आता है। The principal of this institution, जो हेड होते हैं हमारे इंस्टीट्यूशन के स्कूल्स में, is the man of principle. Principle होते हैं आदर्श, जो अपने आदर्श उसूलों के हिसाब से चलते हैं, उनको बोलते हैं ये वाला प्रिंसिपल, पी एल ई एंड में आता है। Okay, the it is dash difficult to find a dash room in this hostel. अब देखो यहाँ पे दिया है क्वाइट, क्वाइट, राइट। इनका प्रोनाउंसिएशन एक जैसा है बट इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है, E T and T E. Okay, so it is difficult, what it is, it is quite difficult. कौन सा quite? Q U I T E, quite मतलब थोड़ा सा, यहाँ थोड़ा नहीं मतलब ये काफी मुश्किल है, क्वाइट ये काफी मुश्किल है, difficult to find a quiet room, जहां शांति हो, चुपचाप हो, जहां शोर शराबा नहीं हो। To find a quiet room in this hostel, इस हॉस्टल में एक शांति भरा कमरा ढूंढना बहुत मुश्किल है। ओके, सो ये था आपका लैंग्वेज वर्क। अब आपका है ग्रामर वर्क। ग्रामर वर्क भी बहुत इजी है। अगर आप पहली लाइन पढ़ेंगे, Kezia mother would call to her, Kezia's mother would call to her Kezia की माँ जो है वो उसे बुलाती है। कॉल टू अब ये क्या है? कुछ ये वर्बल फ्रेजेस है। Phrasal verb sorry phrasal verbs है। फ्रेजल वर्ब्स क्या होते हैं? वो सेट ऑफ़ टू वर्ड्स यहाँ जहाँ पे दो या दो वर्ड्स जो होते हैं आपस में जोड़े गए होते हैं, जिसमें एक वर्ब होता है, एक पार्टिकल होता है। ठीक है? वर्ब जैसे कि कॉल टू पार्टिकल आएगा इसका। तो दोनों को मिला के एक फ्रेजल वर्ब बनता है, जिसमें आपको एक नया मीनिंग मिलता है वर्ड के अकॉर्डिंगली ठीक है? जैसे कि आपका फ़र्स्ट है I am dash admiration for his bravery आपके कुछ वर्ड्स ये फ्रेजल वर्ड्स दिए गए हैं, इनको अकॉर्डिंग जो है इसके फिल इन the blanks के हमें फिल करना है। सो, पहला क्या है? I am dash admiration for his bravery उसकी ब्रेवरी उसकी जो उसने साहस दिखाया ताकत दिखाई उसकी ब्रेवरी के लिए उसकी ब्रेवरी के लिए मैं उसकी एडमिरेशन करता हूँ या करती हूँ। एडमिरेशन होती है तारीफ़ करना। तो किसके लिए तारीफ़ कर रहा है वो? उसकी ब्रेवरी के लिए। सो, हम इसको लिखेंगे फिल्ड विद हम इसको चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। So it is filled with I am filled with admiration for his bravery उसकी साहस, उसकी ताकत के लिए मैं उसकी बहुत तारीफ़ करता हूँ। Dash it is getting late हम क्या बोलते हैं? जल्दी करो, देर हो रही है। सो, जल्दी करो मीन्स हैरी अप ठीक है? सो, हम लिखेंगे हैरी अप फिर यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क आता है it's getting late बहुत देर हो रही है। She dash the door of the drawing room उसने ड्राइंग रूम का क्या आ, क्या किया यहाँ पे तरह हम देखते हैं look for look through look after blow out blow out होता है तोड़ देना आप यहाँ छोड़ देना। पुल ऑफ़ पुल ऑफ़ क्या होता है? खींचना। गिव अप छोड़ देना। लुक एट देखना। Push open push open she pushed open the door of the drawing room उसने ड्राइंग रूम का दरवाज़ा जो था वो ज़ोर से खोल दिया। Dash the black board the teacher said to the student उसने टीचर ने जो था बच्चों से क्या कहा? ब्लैक बोर्ड की तरफ़ क्या करना होता है? देखना होता है। तो हम क्या लिखेंगे? Look at look at the black board the teacher said to the student teacher ने बच्चे से कहा कि ब्लैक बोर्ड की तरफ़ देखो। He has dash dash smoking उसने स्मोकिंग को क्या किया हुआ है? स्मोकिंग क्या होता है? सिगरेट वगैरह जो पीते हैं, ठीक है? सिगरेट, बीड़ी जैसी गंदी चीज़ें जो लोग पीते हैं। ऐसे एक बंदे ने स्मोकिंग को क्या किया है? अगर हम यहाँ से कुछ वर्ड्स में चेक करेंगे तो हमारे को सूटेबल लगता है गिव अप तो अगर हम इस सेंटेंस के तरफ़ से देखेंगे तो हम लिखेंगे गिवन अप Given up, given up होता है छोड़ देना। He has given up smoking, उसने जो स्मोकिंग है वो छोड़ दी है। The little girl was ordered to dash dash the boots of her father. उसके फादर के लिए क्या करना था उसको? उसके बूट्स निकालने थे। ठीक है, सो यहाँ पर अगर हम आ, देखेंगे, यहाँ पे इस सेंटेंस में दिया हुआ है you can come down and take off father's boots. और से फादर के बूट्स को क्या करना था? निकालना था। तो अगर हम यहाँ पे टेक ऑफ हमारे पास नहीं है तो हम लिख सकते हैं pull off. Pull off. The little girl was ordered to pull off the boots of her father. उसके फादर के शूज निकालने के लिए बच्ची को कहा गया था। Dash dash the candle please. Candle को क्या करते हैं? या तो हम जलाते हैं या तो हम बुझाते हैं। तो अभी हमारे पास जलाने वाला लिट, लाइट ऐसा कोई वर्ड नहीं है, बट हमारे पास क्या है? ब्लो आउट। तो हम इसे ब्लो आउट करके ही लिखेंगे। Sorry, blow out the candle please. Candle को बुझा दो। We should dash plants around us. हम लोगों को अपने आसपास प्लांट्स को क्या करना चाहिए? उगाना चाहिए, और जो प्लांट्स हैं उनका ध्यान भी रखना चाहिए। सो हम लिखेंगे look after. We should look after plants around us. जो प्लांट्स हमारे आगे पीछे हैं हमारे को उनका, उन्हें हम, हमने उनका ख्याल रखना चाहिए। ठीक है। She is a window, dash dash a window. वो जो बच-, लड़की है वो विंडो से क्या कर रही है? या तो वो देख रही है, ठीक है ना, तो हम क्या लिखेंगे? लुक थ्रू। ठीक है, she is, is भी लिख सकते हैं, वॉज भी लिख सकते हैं, looking through. Okay, looking through, looking through क्या है? ये देखो, लुक थ्रू को हम लुकिंग थ्रू लिख सकते हैं। ठीक है, अकॉर्डिंग टू सेंटेंस हमने अपने फ्रेजेस को चेंज करना है। She is looking through a window, वो एक खिड़की से देख रही है। I am dash dash my lost pen. मेरा जो पेन है वो खो गया है, तो हम उसके लिए क्या कर रहे हैं? लुक फॉर। I am, अगर वो अभी काम कर रहा है तो हम उसको लुक के साथ I N G लगाएँगे। I N G हमारे कंटिन्यूअस में आता है। I am looking for my lost pen, जो मेरा पेन खो गया है मैं उसको ढूंढ रहा हूँ या ढूंढ रही हूँ। Okay, look at the following sentences from the text. अब देखो आपके बुक में से कुछ वर्ड्स, सेंटेंसेस दिए गए हैं। Here Kezia, carry my tea cup back to the table carefully. Carefully क्या होता है? बहुत ज्यादा ध्यान से, ठीक है, carefully. The underline word here is, is an adverb.
which has been formed by adding L Y to the adjective careful. अब देखो एडवर्ब क्या होते हैं? वो वर्ड्स जिनसे हमारे को किसी वर्ब का पता चलता है। मतलब वर्ब्स क्या होते हैं? एक्शन वर्ब्स, जैसे कि टॉक, वॉक, ये सब। टॉकिंग, वॉकिंग, ईटिंग, स्लीपिंग, ये सब हमारे वर्ब्स हैं, राइट, जिनसे हमें किसी काम का पता चल रहा है। अब जैसे हम किसी वर्ब, एडवर्ब के एंड में एल वाई लगाते हैं तो वो, वो एडवर्ब, सॉरी, जिन वर्ड्स के पीछे हम एल वाई लगा देते हैं एडजेक्टिव्स के पीछे, ठीक है, जैसे एडजेक्टिव क्या होता है, जिससे हमें किसी की क्वालिटी पता चलती है, राइट, जिससे क्वांटिटी या क्वालिटी पता चलती है, उन्हें एडजेक्टिव्स बोलते हैं। अब देखो केयरफुल क्या होता है, ध्यान से, राइट, उसके पीछे एल वाई लगा दिया, बन गया केयरफुली, मतलब उसने बहुत ध्यान से ऐसा काम किया है, राइट। जब हम किसी एडजेक्टिव के पीछे एल वाई लगा देते हैं तो वो एडवर्ब बन जाता है। आपके देखो कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, these are very very easy words. Laboriously, laboriously क्या होता है, मजदूरों की तरह काम करना, ठीक है। तो लेकिन उसने क्या किया, काम किया, so it was laborious, L A B O R I O U S, मजदूरी का काम, ठीक है। उसने मजदूरी का काम किया, लेकिन कैसे किया, बहुत ज्यादा मशक्कत से किया, right. So laboriously. Soundly, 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 हमें एल वाई हटाना है सबके वर्ड्स में से, सो it is sound, ठीक है। हमें इनके जो एडवर्ब्स हैं इनको वापस एडजेक्टिव्स में कन्वर्ट करना है। सो साउंडली, एल वाई हटाएँगे तो sound. Properly, properly, sorry, P R O P E R, proper, तरीका, कोई तरीका क्या है, प्रॉपर तरीका, सही तरीका, प्रॉपरली सही तरीके से, right. So these are two different meanings, right. Sharply, तेजी से, क्या किया उसने, उसको शार्प किया, S A H, S H A R P, sharp, तेज किया, तेज किया, शार्पली तेजी से। फाइनली, एट द एंड, सबसे आखिर में, फाइनल आखिरी, राइट, फाइनल होता है आखिरी। सडनली अचानक से, सडन अचानक। क्विकली जल्दी से, क्विक जल्द। स्लोली बहुत धीरे से, स्लो धीमा। स्पेशली मतलब <clears throat> जब हम आ, किसी के लिए खास तरीके से किसी के लिए काम करते हैं, स्पेशली, सो स्पेशल जो कि खास हो। टाइटली बहुत टाइट तरीके से, है टाइट।
टाइट क्या होता है? बिल्कुल बंद। ठीक है? जुड़ा हुआ। सो, ये थे आपके चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस जो आपके रहते थे ग्रामर वर्क और आपका लैंग्वेज वर्क का जो कंप्लीट हो गया अगर इससे रिलेटेड भी आपको कोई डाउट है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हो। ओके I make sure कि आपको वो समझ आ जाए। Okay so read these things again आप इन सभी वर्ड्स को दोबारा पढ़ें, इनके मीनिंग्स अच्छे से देखें तो आपको अच्छे से समझ आएगा कि इंग्लिश के कितने सारे वर्ड्स आपको नए पढ़ने के लिए आज मिले। राइट सो अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Till then be good be safe and take care of yourself.